एयर कंडीशनर सिस्टम में कौन सा गैस कितना प्रेशर चार्ज करना चाहिए? काफ़ी टेक्नीशियन के अंदर काफ़ी अलग अलग तरह के मिथ होते हैं कि कितना गैस चार्ज करना चाहिए। ये कोई कंफर्म नहीं बता सकता है। आप अगर चाहते हैं कि बिल्कुल कंफर्म आप गैस चार्ज करना चाहते हैं ना, तो एक ही तरीका होता है, वज़न करके गैस डालना, वो भी फुल्ली वैक्यूम करके उसके बाद वज़न करके गैस डालना। लेकिन ऐसा कहाँ हो पाता है? ऐसा तभी हो पाएगा जब आप लीक चेक कर रहे हैं, लीक आप रिपेयर कर रहे हो, कंप्रेसर रिप्लेसमेंट कर रहे हो, या फिर कुछ फो या फिर फोर वे रिवर्सिंग वाल्व या फिर कैपिलरी फिल्टर आप चेंज कर रहे हो, तभी ये पॉसिबल हो सकता है कि आप वज़न करके गैस डालें। क्यों? क्योंकि आप लीकेज चेक करेंगे तो सारा गैस तो निकल ही जाएगा, तो जाहिर सी बात है कि आपको वैक्यूम करना पड़ेगा। लेकिन आप टॉपअप अगर कर रहे हैं तो, तो आप क्या करेंगे, वहाँ पर वज़न करके गैस डालना पॉसिबल नहीं होगा। तो इसी में प्रॉब्लम आता है कि कौन से सिस्टम में कितना प्रेशर गैस चार्ज किया जाए, R 22 में कितना गैस चार्ज किया जाए, R 410 में कितना गैस चार्ज किया जाए, R 32 कितना गैस चार्ज किया जाए। तो अलग अलग रेफ्रिजरेंट का अलग अलग प्रेशर होता है। तो कितना गैस, मैं एक आइडिया दूंगा आपको, है ना, एक आइडिया ऐसा दे दूंगा कि आप आंखें बंद करके भी गैस चार्ज कर सकते हैं। मतलब आंखें बंद करके नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ आइडिया मैं आपको दे रहा हूँ कि आप गैस चार्ज कर सकते हैं आसानी से, एक अंदाज से आपके, आपको इतना एक्सपीरियंस हो जाएगा। ये वीडियो देखने के बाद इतना एक्सपर्ट तो हो ही जाएंगे कि आप गैस चार्जिंग कर सकते हैं आराम से बिना आप वज़न किए हुए। और कितना प्रेशर आपको देना चाहिए, क्यों मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि कितना, हर किसी को पता है कि R 22 का प्रेशर कितना होता है, R 410 का प्रेशर कितना होता है, R 32 का प्रेशर कितना होता है, सबको पता है। जो टेक्नीशियन है यानी कि फील्ड में काम कर रहे हैं उन सबको पता है। लेकिन इसमें एक कन्फ्यूज़न होता है कि जब हम टॉपअप कर रहे होते हैं, कुछ ऐसे मंथ्स होते हैं ना, पूरे बारह महीने में ऐसा नहीं है कि आप इतना ही गैस चार्ज कर देंगे तो सिस्टम चलेगा सही से, नहीं, अलग-अलग महीने में अलग-अलग प्रेशर हो सकता है। जैसे कि ठंडक के महीने में अलग प्रेशर आएगा, suction pressure, और वही अगर मानिए कि जनवरी फरवरी मार्च में जो प्रेशर आप चार्ज करेंगे वो प्रेशर जा कर के जून जुलाई अगस्त सितंबर में, जून जुलाई अगस्त में जा कर के वही प्रेशर ऊपर चला जाता है। तो इस पे आप कंफर्म नहीं हो सकते कि कितना प्रेशर चार्ज करना है, इसलिए मैं एक आइडिया दूंगा आपको। जैसे कि आप ठंडक के समय में गैस चार्ज कर रहे हैं, जैसे कि अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी में अगर गैस चार्ज कर रहे हैं, R 22 की बात की जाए तो R 22 का प्रेशर जो होता है साठ पी एस I माना जाता है, साठ पी एस I. लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि पैंसठ पी एस I भी चला जाता है प्रेशर, तो भी कूलिंग मेंटेन नहीं होता, सत्तर पी एस I तक चला जाता है तब जाके कूलिंग मेंटेन होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि वही सिस्टम पचास पी एस I पर भी कूलिंग मेंटेन हो जाता है, एम्पियर मेंटेन हो जाता है। क्यों?
क्योंकि ये सब डिपेंड होता है एम्बिएंट टेम्परेचर के ऊपर। जो आउटडोर का टेम्परेचर होता है ना, उसी के हिसाब से जो सक्शन होता है वो मेंशन हो जाता है, मेंटेन होता है। तो कौन से महीने में कितना गैस चार्ज करना चाहिए? अगर मानिए कि जनवरी, फरवरी, मार्च में आप गैस चार्जिंग कर रहे हैं, उसे तो जनवरी में कोई करवाता नहीं है गैस चार्जिंग, लेकिन फरवरी कुछ ऐसे जैसे कंपनी होते हैं, कुछ ऐसे घर होते हैं जो कि फरवरी में भी एसी चलने लगता है। तो अगर आप फरवरी मार्च में अगर गैस चार्जिंग कर रहे हैं तो R 22 अगर गैस चार्जिंग कर रहे हैं तो R 22 का प्रेशर आपको 50 से 55 पी एस I रखना है। 55 पी एस I, लेकिन हाँ उसी हिसाब से एम्पियर भी मेंटेन हो जाना चाहिए आपका, ध्यान में रखिए। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो कंप्रेसर की पंपिंग डाउन रहती है तो 55 पी एस I में नहीं होगा। वो कभी-कभी ऐसा भी होता है ना कि 60 पी एस I तक होता है, लेकिन 60, 70, 80, 90 पी एस I तक दे देते हैं, लेकिन वो मेंटेन नहीं होता है। क्यों? क्योंकि कंप्रेसर का पंपिंग डाउन होता है। कंप्रेसर की पंपिंग अगर लॉस है तो आप गैस बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे, एम्पियर मेंटेन नहीं होगा और कूलिंग भी नहीं आएगा। अगर उससे पहले कंफर्म करना होगा कि हाँ आपका कंप्रेसर उसका पंपिंग सही है। पंपिंग कैसे चेक किया जाता है, ऑलरेडी मैं इस टॉपिक पर वीडियो बना चुका हूँ, आप स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं, या फिर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं कि पंपिंग को कैसे चेक किया जाता है। बिना गैस निकाले आप पंपिंग को चेक कर सकते हैं। वैसे तो पंपिंग चेक करने का जो प्रोफेशनल तरीका होता है ना, वो होता है कि आप पूरे गैस को निकाल दें, सक्शन लाइन डिस्चार्ज लाइन आप निकाल दें कंप्रेसर से, उसके बाद कंप्रेसर को कंप्रेसर में एक डिस्चार्ज लाइन में आप ज्वाइंट करके एक चार्जिंग लाइन को तब आप चेक कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए कि मैं एक चीज़ बता दूं कि रोटरी कंप्रेसर कभी भी ऐसा चेक नहीं करना चाहिए कि आप डिस्चार्ज लाइन में ज्वाइंट करके आप 500 का प्रेशर दे दें, नहीं, ये गलती कभी भी मत करिएगा। सब जो रोटरी कंप्रेसर है ये सिर्फ लागू होता है ब्रिस्टल कंप्रेसर के ऊपर। स्क्रॉल टाइप आप चेक कर सकते हैं इस तरह से। अगर रोटरी आपको चेक करना है पंपिंग तो सिर्फ अंगूठे से दबा करके चेक कर सकते हैं। डिस्चार्ज लाइन पे अंगूठे से जितना दम है आपके पास उतना से आप अंगूठे से दबाइए तो ऐसे ही पता चल जाएगा। अगर पंपिंग फेल होगा तो सक्शन के रास्ते से फेंकने लगेगा, अगर पंपिंग सही होगा तो आप उसे अंगूठे से कभी नहीं रोक पाएंगे, ये ध्यान में रखिए। जो डिस्चार्ज लाइन है ना वहीं पर आपको दबा के रखना है, जो कि मैं प्रैक्टिकल करके इसके ऊपर प्रैक्टिकल वीडियो बना रखा हूँ, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा इस वीडियो का। अंगूठे से दबा करके जितना दम है आपके हाथ में उतना दबाएंगे, दबा नहीं पाएंगे अगर पंपिंग बिल्कुल परफेक्ट है तो। पंपिंग डाउन होगा तो सक्शन के रास्ते से फेंकने लगेगा, आप दबा के रखेंगे सक्शन के रास्ते से फेंकने लगेगा प्रेशर।
जो कि सक्शन के रास्ते से सिर्फ खींचना चाहिए। तो यही होता है कि पंपिंग आपका अगर सही है तो आप पचास पचपन का प्रेशर आप दे देंगे तो भी आपका एयर कंडीशनर कूलिंग करने लगेगा। और वही प्रेशर अप्रैल मई जून में जा कर के वही साठ का प्रेशर हो जाएगा, पैंसठ का प्रेशर हो जाएगा, वही प्रेशर। और अगर आप गैस चार्जिंग कर रहे हैं जून जुलाई अगस्त के महीने में तो ध्यान में रखिए पैंसठ पी एस आई तक आपको देना है। अगर साठ पी एस आई पे एम्पियर में, मैं तो यही कहूँगा, हमेशा मैं यही कहता हूँ कि साठ पी एस आई का प्रेशर देना चाहिए अगर एम्पियर मेंटेन हो गया तो। अगर एम्पियर जो है मेंटेन नहीं हुआ तो आप पैंसठ पी एस आई बढ़ा दीजिए, सत्तर पी एस आई तक भी चला जाता है अगस्त के महीने में, क्योंकि हाई टेम्परेचर होता है, आउटडोर टेम्परेचर, एम्बियंट टेम्परेचर जो है ना आउटडोर का बहुत हाई होता है, उसी के हिसाब से जो है ना वो प्रेशर भी बढ़ जाता है, suction pressure. कोई भी रेफ्रिजरेंट हो, सारे रेफ्रिजरेंट का यही होता है। तो इसी तरह से गैस चार्जिंग करना होता है। आर फोर वन जीरो अगर गैस चार्ज कर रहे हैं जनवरी फरवरी मार्च में अगर आप गैस चार्जिंग कर रहे हैं तो एक सौ दस पी एस आई अगर दे देते हैं तो परफेक्ट है, एम्पियर मेंटेन हो गया तो परफेक्ट है। वही प्रेशर है ना, वही प्रेशर जो एक सौ दस पी एस आई आप चार्ज कर रहे हैं वही अप्रैल जून जुलाई अगस्त में जा कर के वही प्रेशर एक सौ पचास पी एस आई हो जाता है। एम्बियंट टेम्परेचर के हिसाब से suction pressure भी बढ़ जाता है। तो मुझे लगता है कि आपको आइडिया लग गया होगा कि कौन से महीने में कितना गैस चार्जिंग करना चाहिए। अगर आप जनवरी फरवरी में गैस चार्जिंग कर रहे हैं तो थोड़ा सा कम चार्ज करिए। R twenty two है तो पचपन पचास या पचपन पी एस आई करके छोड़ दीजिए, वो सक्शन पे वो बढ़ जाएगा फिर गर्मी में आकर के। वहाँ पर अगर आपके कंप्रेसर का पंपिंग सही है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो एम्पियर भी मेंटेन हो जाएगा उतने में। और जो है ना, तो जैसे होता है कि एक मैं एग्जांपल दे दूँ कि उसमें लिखा होता है सिस्टम में सात से नौ एम्पियर लेगा, नौ से ग्यारह एम्पियर लेगा। तो अगर नौ एम्पियर ले, जितना जो मिनिमम है ना वहाँ तक अगर एम्पियर लेने लगा है, उससे अगर ठंडक के महीने में गैस चार्जिंग करेंगे तो उससे कम ही लेगा जितना उसमें मिनिमम लिखा हुआ है। जैसे नौ से ग्यारह एम्पियर लिखा हुआ है, जो मैं बता रहा हूँ ध्यान से समझिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इतनी बारीकी से कोई भी नहीं समझाता है जितनी बारीकी से मैं बताता हूँ। तो आपको इस तरह से आइडिया लग जाएगा। तो अगर गैस चार्जिंग कर रहे हैं तो अगर नौ से ग्यारह एम्पियर लिखा हुआ है सिस्टम में, डिस्क्रिप्शन में लिखा होता है कि इतने से इतना एम्पियर लेगा। अगर वो नौ एम्पियर से थोड़ा सा कम ले रहा है, आठ एम्पियर ले रहा है, सात एम्पियर भी ले रहा है अगर ठंडक के समय में तो सही है, और प्रेशर पचपन पी एस आई है और कूलिंग सही दे रहा है तो समझ लीजिए कि सही है। अगर वही अप्रैल मई जून जुलाई में अगर आप गैस चार्जिंग कर रहे हैं तो एम्पियर जो है, जो मैक्सिमम एम्पियर है यानी कि नौ से ग्यारह एम्पियर है तो ग्यारह एम्पियर तक लेने लगेगा और प्रेशर जो है पचास जो है साठ पैंसठ सत्तर भी हो जाएगा।
तो अगर कूलिंग सही आ रहा है तो इस तरह से गैस चार्जिंग किया जाता है। तो इसमें अगर कोई भी डाउट है, कुछ भी क्वेश्चन है, अगर आप नहीं समझ पाए हैं तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। और लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।